36 दिन से बकाया वेतन के भुक्तान को लेकर आज हसी कामगार हिंदी पुख्याले का घेराव कर रहे हैं साथी मुख्याले में तालाबंदी किया गया है मुख्याले में किसी भी अधिकारी को जाने नहीं दिया जा रहा आपको बता दे कि कामगारों के आंदोलन में H.O.C. कॉलिनी के लोग वक्काई संगठन शामिल है जहां सभी ने H.O.C. बचाओ मजदूर जन संगर्ष समीती द्वारा रविवार को एक बैठक की गए बैठक में आंदोलन को सफल बनाने करने न लिया गया आज के आंदोलन में कामगार का कहना है कि दो माह का वेतन दे कर बकाई वेतन भुक्तान किया जाए और हर माह वेतन भुक्तान की तिथी तैक की जाए जिसे लिखे तोर पर H.O.C. के डिरेक्टर द्वारा दी जाए साथ ही कामगारों का कहना है कि बिना समझोता और उत्पादन शुरू नहीं किया जाएगा इसे लेकर मुख्याले के डिरेक्टरों से बातचीत की गई और यह निर्ना लिया गया कि आज शाम चार बजी हसी कामगार लोगों के साथ वारता की जाए जहां तीन मुख्य डिरेक्टर मौजूद रहेंगे और इस मामले का हल निकाला जाएगा वहीं मौजूद विभिन संगठन के नेता द्वारा यह कहा गया कि अगर एचिसी द्वारा उनकी बातों को नहीं रखा गया और इसका कोई पुखता निर्ने नहीं लिया गया तो वह लगतार आंदोलन की जारी रखेंगे और कारियों के शिर्वात नहीं करेंगे इसके साथ साथ वहां मौजूद करमचारियों ने अपनी वेथा व्यक्त करते हुए कहा कि एटिसी द्वारा जल्द से जल्द कुछ निर्ने लिया जाए और बकाया राशी जल्द से जल्द दी जाए वरना यहां आंदोलन जारी रहेगा जो काम कर रहा है उसको एवाज में हम लोगों का साथ महना के जो बेटन हम लोगों को रुका हुआ है बेटन हम लोगों के दे और इसको बेचिने नहीं देंगे परतिशित करखाना है जिसमें 4,000 से लेके 1,20,000 तक का experience लो काम करते हैं आज management कहती है कि हमको घाटा हो रहा है हम पेमेंट अगर नहीं देने सकेंगे तो माप करो मज़ूर अगर चो महिना सो पेट नहीं भरा है तो कहीं ना कहीं अगर आपको माथे में भी आगा तो आपको भी दर्द होगा Newswing के लिए राची से श्रावश्य मखर जी के रपोर्ट Giridhi is a small place and we have like very less facilities in terms of you know education and this kind of infrastructure it came to our mind that basically there should be good opportunities for the students of Giridhi those who are leaving the town and going outside for you know studies their higher studies and their education I wanted my son to start with the coding classes so I researched it online I got through all the reviews and everything then I got in touch with the white hat representatives and I was very happy with the progress and all how he was doing so then I thought that why not to implement it in our school so that all the students are able to learn you know this thing I started coding because we can make our thoughts real we can interact with the computer white hat junior is helping me to create a web browser and I think on this part white hat is actually leading you know on this this coding platform it is definitely a very good platform and one should implement in every school